प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो योर फेट।
नमस्कार, मैं आचार्य विनोद भारद्वाज आप सभी लोगों का आज के इस सुंदर उपाय के कार्यक्रम में स्वागत करता हूँ। आज हम आपके लिए लेके आए हैं आपके जीवन में खुशियाँ कैसे प्राप्त हों, क्योंकि निश्चित रूप से किचन आपका महत्वपूर्ण स्थान है और किचन को ठीक कर लेने से, किचन में कुछ चीज़ें वहाँ पे रख देने से ही आपके घर में खुशहाली कैसे आती है, इस विषय की आज के कार्यक्रम में हम आपको जानकारी देंगे। देखिए मित्रों, किचन निश्चित रूप से हमारे जीविका का एक बहुत बड़ा साधन है। वहीं पे भोजन अन्न पकता है और वह पका हुआ भोजन हमारे शरीर में जाकर के हमारे मस्तिष्क को, हमारे लीवर, किडनी, गुर्दा और हमारी पूरी शरीर को ऊर्जा प्रदान कराता है। और किचन में यदि दोष होता है, किचन में यदि कोई दिक्कत होती है, तो क्योंकि भोजन अति संवेदनशील वस्तु है और वहाँ पे जरा सा भी दोष होने से हमारा जीवन निश्चित रूप से प्रभावित होता है। देखिए, आज के उपाय में आपके पूरे परिवार के जीवन में खुशियाँ कैसे आए, इस विषय की जानकारी हम किचन के माध्यम से दे रहे हैं।
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो योर फेट।
देखिए, किचन को सबसे पहले साफ सुथरा रखना चाहिए निश्चित रूप से, तभी वह भोजन आपके घर के समस्त लोगों को प्रभावित करेगा, पुष्ट करेगा। साथ ही साथ किचन में कभी जूठा बर्तन रात्रि में नहीं रखना चाहिए। यदि आप रखते हैं तो वहाँ पे नकारात्मक ऊर्जा निश्चित रूप से अधिक हो जाती है, इसलिए कभी भी जूठा बर्तन ना रखें, साफ करके रखें। और साथ ही साथ किचन में कूड़ादान, बहुत सारे लोग होते हैं फटाफट वहीं पे कुछ किए, निका, जो निकाले कूड़ा और वहीं किचन में रख देते हैं। रख तो दिए हैं आप, लेकिन भोजन बनाने के पहले उस किचन के कूड़े को बाहर रख दें। इससे उसकी जो नकारात्मक ऊर्जा है वह आपके भोजन में मिक्स होगी और पूरे परिवार को प्रभावित करेगी। तो यह सब कार्य जरूर कर लें। एक कलश आप किचन में हमेशा रखें, मंगल कलश अन्नपूर्णा माता का। जिधर आप मुंह कर करके खड़े हैं, वैसे तो वैसे तो पूरब की ओर मुंह करके खड़ा हुआ जाता है, लेकिन आपके किचन की दिशा जैसे भी है जिधर आप खड़े हैं, आप जो है लेफ्ट हैंड साइड में एक तांबे का कलश, उस पे एक नारियल रख करके स्थापित कर दें, उस पे अन्नपूर्णा माता का आवाहन हो जाता है। अन्नपूर्णा माता आपके घर के भोजन को इतना पवित्र कर देंगी कि वह भोजन लेने वाले हर व्यक्ति का मन, मस्तिष्क, स्वभाव अच्छा से और अच्छा होता चला जाएगा, तो आपके परिवार में खुशहाली का महासंजोग बनता चला जाएगा। मित्रों, कार्यक्रम कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में आके बताने का प्रयास करिएगा। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
एस्ट्रो तक ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।